हेगाई स्वालग आपका ट्लासिक टिकनल्स यूटुब चैनल पर जैसे के आपने मेरे रीजन दोल वीडियो देखी होंगे यह वागनेटिक टेप के उपर है, मेगनेटिक डिस्क के ऊपर है आज में बात करने में लोग हो ऑप्टिकल डिस्क के उपर बारे में है कर верх है और यह उतना पर स्टोरेज औरशन के बारे में बात करूं तो अब एक लीजै कि आप पर स्टोरिज औरनाईजिएशन अद्यारेटिक इसमें ट्रेक्श मिलते है ड्रेक्स मयमतलब अपने जबी इतत evenings मत 죄송 deven지만 बडं kissing, बड़े बड़े इंट समय होथा तो उनकी लिए सेवरेख का ही, बस उसी ट्रैक में तो रूड़े चैक्शा, और राक दूसरे राप में यू सिस को रहा देक्श कर अजर सी बड़ेगद बस तो रहा लऑना है और रहा नहीं उस इसी त्राक में रहे, इसरी की प्लिल स्वाइख बात है जब भी आप अमेरा लचेशлер अचेश में बेरन किरित बात करते है। जो आज गमें सिवी में सब्सक्राइब हो नॉर्मली ज्यादा तर 5.25 इंचिस का होता है जो भी 5.25 इंचिस डियामेटर का तो गोल होता है CD का तो अब storage capacity के बात करते हैं जैसे कि आपके screen के ऊपर show हो रहा है यह normally 650 Mbps का होता है लेकिन देखेंगे एक 650 Mbps में 2 लाख बचा सजार तक text को touch file printer text file को save कर सकते हो मतलब इतनी ज्यादा data का उसमें save कर सकते हो लेकिन अब बात करें storage capacity की तो यहाँ पर देख लीजे में नॉर्मल एक criteria रखूंगा 5.25 इंचिस का वहाँ पर मैं आपको storage capacity बताऊंगा किक्स storage capacity और होती है इसमें storage capacity में तो हम पर अगली point के ऊपर पढ़ता हूं मैं access mechanism की access mechanism मतलब देख लिए दोस्तों कैसे access होता है इसमें laser beam technology होती है जो read and write करने के लिए और optical surface में laser beam technology जाती है और उसमें data rain and write करता है मतलब laser optical surface के थो गया तो उस laser के थो data को rain and write capacity मिलती है जो भी data optical disk से CPU तक जाता है laser beam technology से मतलब optical disk है उसमें laser चला गया laser क्या करेगा data लेगा CPU में भी जेगा चला है पता चला गया ना तो इसके time बहुत slower है मतलब यहांपा देखेजिए 100 to 300 milliseconds तक इसके access time है इसलिए वो magnetic disk से बहुत slower है मैं आपको बताऊंगा disadvantage में इसके क्या है अब बात करते हैं इसके types के बारे में दोस्तों देखेजिए इसके types जो भी है optical disk के type CD ROM मतलब CD random read only memory sorry CD compact disk read only memory एक polycarbonate से बनानाता है और इसका जो silver color metal disk normally आपको मिलता रहेगा और यह highly reflective है इसका use है software application के लिए इसका use करते हैं तो यहांपर next point आता है CD WORM की मतलब read only right mini मतलब एक ही बार store कीजिए बहुत ही बार use कीजिए एक ही बार read कीजिए बहुत ही बार use कर लिजिए यहांपर third type आता है CD RW CD read and write आता है मतलब जितने भी बार store कीजिए निचे वाला पीछले वाला data delete कर लिए निया वाला data store कीजिए फिर यहांपर fourth point आता है DVD DVD का मतलब digital video disk यहांपर आपको वीडियो भी store करना रहता है तो यहांपर next point बढ़ता हूं इसके advantages के बारे में दोस्तों इसका advantage का है low cost high density करता है और यहांपर single spiral track के बज़े से direct access mechanism बहुत easy होता है और यहांपर इसकी जो life access से 30 years तक है मतलब 30 years तक आप data को स्योंग कर सकते हो इसको बहुत ही केरफुले handle करना पड़ेगा इसको distribute करने के लिए यह optical disc का use होता है तो अगर आपको पता सब्सक्राइब होगा optical disc लेका तो निचे ओला red button आपके सत्राइब कर जाना बाद में बलाइकन आता है उसको बढ़ाने प्लाला लाज के लिए इतना ही मिलेंगे गिल्योडे में वन्दे मातराम जाएंद